विजय लक्ष्मी कॉटन कंपनी में मंगलवार शाम आग लग गई है, जिसमें 6000 क्विंटल कपास सरकारी और अन्य जिनिंग की मशीनें जल गई। आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगने की आशंका जताई जा रही है। यह घटना स्थल केलवद पुलिस स्टेशन के अंतर्गत आता है। इसी कंपनी में एक साल पूर्व भी आग लग गई थी। मंगलवार को दूसरी बार आग लगी है। शॉर्ट सर्किट से आग लगने की आशंका जताई जा रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार सावनेर केलवद हाईवे पर मंगला फोर्टे से अंदर 100 मीटर दूरी पर स्थित कंपनी में आग से बड़ा नुकसान हुआ है। संचालक के अनुसार 6000 क्विंटल कपास, जिसकी कीमत 3 करोड़ 60 लाख, सर की 1 करोड़ की व अन्य जिनिंग की मशीन 40 लाख, कुल 5 करोड़ का माल खाक हुआ है। केलवद के थानेदार ठाकुर के साथ सावनेर, खापा व सौंसर से एक एक अग्निशमन दल की गाड़ियां मौके पर पहुंची। देर रात तक आग पर काबू नहीं पाया जा सका था। BCN news के लिए सावनेर से किशोर धुंडले की रिपोर्ट।